रेवाड़ी में स्कूटी शोरूम में भयंकर आग लग गई। ओकिनावा के बेसमेंट में यह आग लगी है। दो दमकल की गाड़ियां आग बुझाने में लगी हुई हैं। वहीं चार स्कूटियां भी अब तक जल चुकी हैं। हरियाणा के रेवाड़ी शहर में दिल्ली रोड स्थित एक इलेक्ट्रिक स्कूटी के शोरूम में आग लग गई। आग बेसमेंट में बने वर्कशॉप में लगी है, जिसकी वजह से चार स्कूटी जलकर राख हो गई हैं। दमकल की दो गाड़ियों मौके पर पहुंची हैं और आग को बुझाया है। मिली जानकारी के अनुसार रेवाड़ी शहर के दिल्ली रोड पर केएलपी कॉलेज के पास ओकिनावा इलेक्ट्रिक स्कूटी का शोरूम खुला हुआ है। शोरूम के बेसमेंट में वर्कशॉप बनाई हुई थी। गुरुवार की शाम बेसमेंट में बनी वर्कशॉप में अचानक आग लग गई। आग की लपटें और धुआं बाहर निकलने पर पूरे शहर में अफरा तफरी का माहौल बन गया। शोरूम के मालिक ने इसकी सूचना दमकल विभाग को दी है। सूचना के बाद दमकल की दो गाड़ियां और सिटी थाना प्रभारी मौके पर पहुंचे। करीब आधे घंटे की मशक्कत के बाद दमकल कर्मियों ने आग पर काबू पाया। इस भयंकर आग की चपेट में चार स्कूटी आ गई, जिससे वह जलकर राख हो गई। वहीं बेसमेंट में अग्निशमन के संसाधन नहीं पहुंच पाए। फायर ऑफिसर ने शोरूम संचालक को फटकार भी लगाई। हालांकि आग की वजह से बड़ा नुकसान होने से बच गया। पुलिस की तरफ से आग लगने के कारणों की अभी जांच की जा रही है।